हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं योगेश भारद्वाज और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel my easy knowledge. और आज हम जानेंगे churning यानी मंथन के बारे में, वो भी बिल्कुल आसान भाषा में और आसान तरीके से। तो churning, इसको हम हिंदी में मंथन भी बोलते हैं। देखो होता क्या है कि अगर हमारे पास नीली, पीली, हरी, गुलाबी बॉल्स हैं यानी गेंद हैं, और वो सब आपस में मिक्स हुई पड़ी हैं, मिली पड़ी हैं एक दूसरे में, और हमको बॉल्स को कलर के हिसाब से अलग-अलग करना है। तो देखो ये काम तो हम आसानी से कर लेंगे कि नीली बॉल एक साइड रख देंगे, पीली दूसरी साइड और हरी तीसरी साइड, और ये करना आसान भी है। लेकिन आप सोचो कि अगर हम नमक यानी सॉल्ट, डस्ट यानी मिट्टी, इन दोनों को आपस में मिला दें तो इनको अलग-अलग करना आसान है? नहीं है, एक तरह से कहें इम्पॉसिबल के समान है। अच्छा चलो एक बात बताओ, आपने कभी बटर यानी मक्खन खाया है? बिल्कुल खाया होगा। क्या आपको पता है वो आता कहाँ से है? तो वो आता है दही यानी कर्ड को मंथन करने से यानी churning करने से। इसी को हम churning यानी मंथन कहते हैं। अगर आप हिंदू धर्म से हैं तो शायद आपको पता भी होगा कि काफ़ी हज़ारों साल पहले समुद्र यानी सी में भी churning process यानी मंथन की प्रक्रिया की गई थी। आप यूट्यूब पर सर्च भी करके देख लेना कि Sea churning मतलब समुद्र मंथन, समुद्र मंथन से ही देवताओं को अमृत प्राप्त हुआ था। तो ओके फ्रेंड्स, शायद आपको समझ में आ गया होगा कि churning का मतलब क्या होता है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।